गजेंदर सिंग मन्स से प्रिशासनिक अधिकारियों को खुली चेतावनी दे रहे हैं वो साफ कहते नजर आते हैं कि 5 साल में राज बदल जाता है और उनके पास एक-एक अधिकारी की जन पत्री रखी है गजेंदर सिंग इस वीडियो में अधिकारियों को उल्टा लटकाने की धमकी दे रहे हैं बताया जा रहा है कि पोकरण में चुनाव कारयाले के उधिखाटन के बाद सभा को संबोधित करते हुए गजेंदर सिंग शेखावत ने ये बयान दिया इसलेकर प्रशासनिक अमले में अब दभी जमान में नाराजगी जाहिर हो रही है तो मंच से प्रशासनिक अधिकारियों को धमकी देते गजेंदर सिंग नजर आए आपको बता दी कि ये चुनाव आकरी चुनाव नहीं है ये गजेंदर ने मंच से कहा पात साल में राज बदल जाता है और एक-एक अधिकारी की जो कुंडली है वो उनके पास है और साथ साथ उन्होंने कहा कि तमाम प्रशासनिक अधिकारियों को वो उल्टा लटका देंगे ये बीजे भी प्रतियाची है गजेंदर सिंग शेखावद और मंच से एक सभा को जम्बोदित कर रहे थे जहां पर अपने चुनाव कारेट का उन्होंने उध्धाटन किया तो इस दौरान उनके ये बोल सामने आए तो लगातार जिस तरीके से लोकसभाद चुनाव आगे बढ़ रहा है जो प्रिशासनिक अधिकारी है उन्हों पर गजेंदर सिंग शेखावद का जो बूल है वो भी सामने आए प्रिशासन ने भी आज इनमंच पर खड़ो चेतावनी दे रही हूँ क्यों चुनाव आखरी चुनाव नी है पात साल में राज बदल जाए मैं एक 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 ए जनम पत्री मारे आख्या में राक्योडी है उल्टा नी लटका दो तो मारे नाम गल नर संग नी है एक एक ए पर जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं दवे आकर क्या जो कहना चा रहे थे गजिंद साब और किस मौके पर मैं आपको ये बता देना चाता हूँ कि कल पोकरन के अंदर सुनावी चभाग का आईदन किया जया था और कारले उद्गातन के समय मंत्री गजिंद सिंदी यहां पहुंगे थे लेकिन मैं आपको वत्मान में बताने चाता हूँ कि वत्मान में राज़िती जो है कॉंग्रे आप बीजेटी के कारिकरताओं का जमकर कारिकर है आम लोगों को फायदा पहुता है लेकिन जो मंत्री का ये जो बायान था विवादित बायान था इससे लिए पुरसास्री का अमना भी ये चाता है कि मंत्री का ये जो बयान है और बहुत ही बड़ा बयान है और इसको लेक पर जानकारी देते हुए किस तरीके से गजेंदर सिंग का विवादित बोल जो है वो सामदे आये हैं जहांपर प्रश्चासनिक अधिकारियों को उल्टा लटकाने की धमकी देते हुए मंद से यहांपर गजेंदर सिंग नजर आए